इतने देर से। नहीं वो सब था अभी मम्मी वाला। बुचिया को जब करना शुरू किया तो ऑफ़। ए माही।
चश्मा ले लो कह रही है।
हाँ hello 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 hello.
दे दो दादी को दे दो।
Hello my hello.
Hello कर दो। ऐसे कर दो। अच्छा बाय कर दो।
Bye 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 छोना छोना छोना।
तो यही है भाई खंदी बराबर।
और ये लोग यहाँ खेल आ, अभी लगाए खराब हो जाएगा।
पूरा मेथी मेरा तहस।
तो hello welcome to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और ये सुबह का समय है, बच्चे खेल रहे हैं और हम लोग यहाँ पे देखिए कुछ पौधे लेकर के आई हूँ।
तो बस यहाँ पे मैं कुछ पौधे ले आई थी, इसको लगा देती हूँ।
तो यहाँ मम्मी बोली थी कि लेकर के आना कुछ नए पौधे, फूल वाले कुछ पौधे, तो इनको मैं यहाँ पे आज लगा देती हूँ। डहेलिया है, पिटूनिया है, इसके अलावा गजेनिया और डायंथस, इस तरह के कुछ पौधे लेकर के आई हूँ जो सीजनल फ्लावर्स होते हैं और इनको यहाँ पे लगा रही हूँ। और चलिए देखिए मम्मी पापा लगे हुए थे तो मैंने भी सोचा कि चलो ये आज लगा देती हूँ, रखा हुआ था। सब कुछ बीतने के बाद और घूम फिर के अब हम लोग आ चुके थे तो सोचा ये सब काम कर लूँ। और इसके बाद जो है अभी निकलना भी है हम लोगों को एक आध दिन में यहाँ से, मम्मी के यहाँ से। तो ये सारी यादें लेकर के यहाँ से आने वाले हैं। तो पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मैं मम्मी का किचन गार्डन आप लोगों को दिखाने वाली हूँ कि क्या-क्या इन लोगों ने लगा रखा है और एकदम ऑर्गेनिक सब्जियाँ खा रहे हैं लोग। गाँव में रहने का यही तो फ़ायदा है। तो मम्मी पापा लगे हुए थे तो मैं भी लग गई थी, इसीलिए मेरा मन देखिए लगता है यहाँ पे। और गांव में तो बात ही अलग है ना। और यहाँ पे अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है क्योंकि मिट्टी पड़ी है पूरे ही एरिया में, बहुत ही नीचे घर था हमारा पहले। तो अब जो है ये वाला घर जब बन रहा है ना तो इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी डालने की ज़रूरत पड़ी है। तो ये सारी मिट्टी जब बैठ जाएगी तो आगे कंस्ट्रक्शन का काम फिर से शुरू होगा। तो अभी जो है बारिश का इंतज़ार हो रहा है, ये वाली बारिश बीतने के बाद सारी मिट्टी अच्छे से जब बैठ जाएगी तो फिर काम होगा। तो तब तक मम्मी अपना और पापा मिल करके यहाँ पे किचन गार्डन, चारों तरफ किचन गार्डन बनाए हुए हैं लोग। घर से बाहर जो एरिया है उसमें सिर्फ आने जाने और रहने का जो जगह है ना वो छोड़ करके बाकी जितना भी जगह बचता है ना, मम्मी को बहुत शौक़ है सब्जियाँ लगाने का, फूल फल सब कुछ लगा हुआ है। तो बहुत बड़ा अमरूद का पेड़ भी है हमारे यहाँ, हर साल जो है दोनों सीज़न में अमरूद आते हैं तो मम्मी भेजती रहती है मेरे यहाँ भी। तो चलिए वो सब भी दिखाती हूँ, तब तक ये सारे जो नए पौधे हैं इनको लगा दूँ। मम्मी को शौक़ लगता है तो इसलिए मैं ये सब बोली थी कि मैं तुम्हारे लिए नए नए पौधे ले करके आऊँगी, तो मैं ख़रीद के लिए आई हूँ। और तब तक देखिए यहाँ पे अमृता आ गई है चाय लेकर के हम लोगों के लिए, और चाय पिला दे तो फिर से एनर्जी आ जाएगी। और इसके बाद आप लोगों को किचन गार्डन दिखाएंगे। और दोनों जो हैं पीहू माही खेल रही हैं सब, इन सबों का भी बहुत अच्छा लगता है मन देख करके। और चलिए दिखाते हैं आपको किचन गार्डन। तो यहाँ से शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं मेथी लगाया हुआ है और मेथी का साग या मेथी के जो पराठे होते हैं मुझे बहुत पसंद है, तो बनवा के और खा करके ही जाऊंगी। इसके अलावा दूसरे साइड में देखिए इस तरह से फूल लगे हुए हैं किनारे पे, और ये जो खेत बना दिया है इन लोगों ने तो इसमें जो है पालक लगी हुई है और एक हार्वेस्टिंग हो चुकी है इसमें। अब दोबारा जो है ये फिर से खूब घना हो जाएगा और बड़ा होगा। कटने के बाद तो खूब बढ़ता है ये। इसके अलावा यहाँ पे देखिए धनिया लगी हुई है और इस धनिया की खुशबू बाज़ार वाली तो कभी नहीं पाएगी और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। घर की जो धनिया होती है एकदम ऑर्गेनिक सब्जियाँ हैं सब, कोई खाद यूज़ नहीं किया गया है, सिर्फ मिट्टी में ये सब है और थोड़ा बहुत गोबर की खाद ही डाला जाता है। यहाँ लहसुन लगा हुआ है तो हरे लहसुन की भी दिक्कत नहीं है। अभी सीज़न सीज़न चल रहा है, चटनी वगैरह बहुत टेस्टी लगता है। यहाँ पे देखिए एक एरिया में जो है गाजर लगा हुआ है और ये भी लगभग दस दिन में तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से इधर वाला एरिया इन लोगों ने कवर किया है और ये पीछे का एरिया जो है उसमें आइए दिखाती हूँ। यहाँ पे हरी मिर्च लगी हुई है, छोटा सा हरी मिर्च का पौधा आप देख रहे हैं ना, इसमें अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं आपको दिखाती हूँ कितनी मिर्च लगी हुई है इसमें। एक पौधे में कम से कम आठ दस इतने छोटे छोटे पौधे हैं, फिर भी आठ दस हरी मिर्चें लगी हुई हैं और ये बहुत तीखी होती हैं। दो मिर्च डाल दीजिए तो पूरे पाँच छः लोग की सब्जी में तीखा हो जाता है। तो इस तरह से छोटा छोटा पौधा है लेकिन इसमें खूब हरी मिर्च लगी है। तो मिट्टी जो है खेतों की मिट्टी पड़ी हुई है ना, तो इस वजह से ये बहुत उपजाऊ है और बिल्कुल ऑर्गेनिक है ना, खाने में भी बड़ा अच्छा लगता है, टेस्ट भी एकदम अलग सा आता है और तुरंत ताज़ा खाइए तो बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे देखिए मूली लगी हुई है, जो क्यारियाँ बनी हुई हैं ना, क्यारियों की जो मेढ़ियाँ हैं उन पे चारों तरफ मूली इस तरह से लगा दिया गया है। और मूली जो है देखिए निकाल करके भी आपको दिखाती हूँ, जो थोड़ी बहुत मोटी हो रही है, ये इस तरह से निकाल के धो के और तुरंत ताज़ा ताज़ा खाइए तो इसका तो टेस्ट ही अलग है और आनंद ही अलग है। इधर गोभी लगी हुई है, मम्मी बता रही थी कि तबीयत ख़राब होने की वजह से थोड़ा लेट लगा है गोभी, तो इस वजह से अभी हुआ नहीं है, धीरे धीरे इसमें फूल लग रहे हैं, तो ये भी दस पंद्रह दिन में तैयार हो जाएगा। और मेरे यहाँ भी आता है गोभी, मम्मी भेजती है, तो खिचड़ी में इस बार घर की गोभी आने वाली है। <laughs> और यहाँ पे देखिए, यहाँ भी किनारे पे मूली लगी हुई है, देखिए अभी थोड़ी थोड़ी मोटी हो रही है। तो ये लोग ना जब भी खाना दिया जाता है दोपहर को तो इसी में से मूली निकाल के और फटाफट सलाद बन जाता है और सब लोग एकदम ताज़ा ताज़ा खाते हैं, बहुत अच्छा लगता है। हम लोग के यहाँ तो इतना फ्रेश कहाँ मिल पाता है, शहर में तो ख़ास करके, और ऑर्गेनिक भी नहीं होता है, वो तो केमिकल वाला ही खाना खाते हैं हम लोग। यहाँ देखिए ये टमाटर लगे हुए हैं और ये इतने बड़े पेड़ जैसे हो गए हैं, तो इनको इस तरह से छोटी-छोटी डंडियाँ लगा करके और बांधा गया है ताकि ये लटके ना। और अब धीरे-धीरे इनमें भी फूल लग रहा है तो ये भी होगा। इसके अलावा यहाँ पे बैंगन लगा हुआ है ढेर सारा, ये आठ नौ पौधे बैंगन के लगे हुए हैं और बैंगन भी बहुत अच्छा होता है। और इस बैंगन की सब्जी ना एकदम घी जैसी लगती है, बहुत अच्छा लगता है घर का जो बैंगन होता है। तो इस तरह से सारा है। और यहाँ बाहर वाले एरिया में देखिए एक बड़ा सा नीम का पेड़ है, घर के जस्ट बाहर जो हम लोग का एरिया है, और नीचे उसके छाया आती है, तो ये अरवी के पत्ते लगे हुए हैं। तो इस तरह तो अभी छोड़ा हुआ है, लेकिन जब गर्मियाँ शुरू होंगी या बरसात में ये और फैल जाता है और इसके पकौड़े बनते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं।
इसके अलावा देखिए फल फूल भी लगे हुए हैं, फूल लगे हुए हैं कुछ और यहाँ पे एक नींबू का बड़ा सा पेड़ है और इतना नींबू आया था कि बांटते बांटते थक गई थी।
क्यों खिलाओ?
हमारे यहाँ भी भेजा था, हमारे यहाँ भी अचार बनाया गया कुछ तो और इसमें इतना जूस होता है कि क्या बताएँ। और अभी दो तीन पौधा और नींबू का मम्मी लगा रही है। तो बोल रही थी कि तुमको भी भेज देंगे। तो ये इसको अभी छटवाना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फैल गया है। तो अब ये जो फल लगे हैं ना इसमें, ये सारे फल तुड़वा के और इसको छाँट देंगी तो फिर से ये अच्छा हो जाएगा और फिर जो है गर्मियों में भी इनमें फल अच्छे से आने लगेगा। तो इस तरह से देखिए शौक़ है ना ग्रीनरी का तो अच्छा लगता है और घर के आसपास इस तरह से पेड़ पौधे, सब्ज़ियाँ, फूल, फल लगे होते हैं ना तो मन बड़ा लगता है, बहुत मज़ा आता है। तो चलिए अब घर के अंदर चलते हैं और देखें क्या हो रहा है। पीहू आ? क्या कर रही हो बेटा? माही को कंघी कर रही हो?
अच्छे से कर दो।
माही क्या हो रहा है?
बोल मैं
बाल में झाल। <laughs> मैं माही का बाल झाल। नजी माही क्या हो रहा है? भैया मैं परेशान। बड़ी अच्छी दीदी मिली है तुमको भाई। अब भाई भैया पढ़ रहा है यहाँ पे।
भैया पढ़ रहा है दोनों।
और मुझे दोनों भतीजियों के साथ बड़ा मज़ा आता है उन दोनों को देख के बहुत मन लगता है। तो यही सारी यादें जो है लेकर के अब फिर से मायके से अब जाना है। तो आगे सूट नहीं किया कुछ भी क्योंकि मम्मी और भाभियाँ परेशान हो जाती हैं कि आप हमेशा मोबाइल पे ना रहा करिए, आती हैं कुछ दिन के लिए तो। तो इसलिए ज़्यादा कुछ नहीं, इतनी ही मेमोरी लेकर के और अपने घर चलते हैं। तो आई होप वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। तो थैंक यू, बाय।